जिले में गौण खनिजों की चोरी को रोकने के लिए जिला प्रशासन ने गोंदिया तालुका में कुछ रेत के टीलों पर रात्रि गश्त की। इससे बालू तस्करी करने वाले गिरोह के निशान पड़ गए हैं।
जिले में गौण खनिजों की चोरी को रोकने के लिए जिला प्रशासन ने गोंदिया तालुका में कुछ रेत के टीलों पर रात्रि गश्त की। इससे बालू तस्करी करने वाले गिरोह के निशान पड़ गए हैं। बालू चोरी के मुद्दे पर गोंदिया जिला कलेक्टर नयना गुंडे एक्शन मोड में है, इसलिए अपर जिला कलेक्टर राजेश खवले के साथ संबंधित बोर्ड अधिकारी तलाठी ने बालू तस्करों के खिलाफ रात भर फ्लैग मार्च कर बालू तस्करों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का संदेश दिया है। जिला कलेक्टर नयना गुंडे के मार्गदर्शन में अपर जिला कलेक्टर राजेश खवाले ने जिले में पहली बार ऐसा प्रयोग किया है। इस अवसर पर जिला भरारी दस्ते के प्रमुख धनंजय देशमुख और छह जिला आपूर्ति अधिकारी राजन चौबे, जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी किशोर राठौर, राजकुमार भाजीपाले, राजेश बोड़के, गिरधारी सोनवणे, दिवाकर शेटे उपस्थित थे। बालू चोरी रोकने के लिए जिले में राजस्व विभाग की विशेष टीमें गठित की गई हैं। टीम जिले के बालू घाटों पर कड़ी नजर रखे हुए है। चूंकि रेत चोरी के मामले खासकर रात के समय होते हैं, इसलिए रेत चोरों को पकड़ने के लिए यह पहल की गई थी। रात भर राजस्व कर्मचारी रेत के टीलों पर बैठे रहे और बालू की चोरी को रोकने की पूरी कोशिश की। इस अभियान के तहत बालू की चोरी को पकड़ने की बजाय रेत की चोरी नहीं होगी, ऐसे उपाय करने के लिए अलग-अलग उपाय किए जा रहे हैं। जिले में पहली बार इस तरह की पहल की गई है। परियोजना को अपर कलेक्टर राजेश खवले द्वारा डिजाइन किया गया है और राजस्व विभाग के सभी अधिकारी और कर्मचारी जिले के सभी रेत घाटों पर रात भर रुकेंगे। अपर जिला कलेक्टर राजेश खवले ने बताया है कि वे कभी बालू तस्करी के मुख्य मार्गों पर कार्रवाई करेंगे तो कभी बालू जब्ती अभियान चलाएंगे। बिहारी लाल बिसेन, जीबी हटवार, अमित बडोले, प्रवीण रोकाड़े, पुंडलिक कुमरे, आनंद भूटे, डीएच पोर्ची टिटवार, योगेश मेश्राम और बोर्ड के अन्य अधिकारी और तलाशी उपस्थित थे। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।